हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Study with Gyan Prakash में। तो दोस्तों आज है 25 अगस्त और आइए शुरू करते हैं आज के दैनिक रोजगार समाचार। UPSSSC PET की परीक्षा 24 अगस्त को दो पालियों में संपन्न हो गई है और अगर बात करें क्वेश्चन पेपर के बारे में तो जो क्वेश्चन पेपर रहा वो इजी टू मॉडरेट लेवल का रहा। यहाँ पर जो मैथ के अंतर्गत सारणी के तौर पर जो प्रश्न पूछे गए थे, ऐसे प्रश्न थोड़े से समय लेने वाले थे, लेकिन ऑल ओवर करंट अफेयर के जो प्रश्न रहे वो भी जो है काफ़ी स्तरीय प्रश्न पूछे गए थे। बाकी के जो टॉपिक टच किए गए तो उसमें जो प्रश्नों का स्तर रहा वो सामान्य स्तर का ही रहा। अभ्यर्थी अब इस बात पर चर्चा कर रहे हैं कि कट ऑफ कितनी जा सकती है, ऑफिशियली जो है इसकी कट ऑफ कितनी डिक्लेयर की जाएगी। हालांकि अभी ये कहा नहीं गया है और ऐसा ऑफिशियल कोई न्यूज़ नहीं आई है कि कट ऑफ कितनी रहेगी, लेकिन फिर भी अभ्यर्थी ये गेस कर रहे हैं कि कट ऑफ ऊपर जा सकती है। लेकिन फ्रेंड्स क्योंकि यह एक एलिजिबिलिटी टेस्ट है तो यहाँ पर कट ऑफ बहुत ऊपर ले जाने की कोई बात नहीं होगी। यहाँ पर कोशिश की जाएगी कि लगभग 40 से 50 प्रतिशत की कट ऑफ लगाई जाए और ताकि बड़ी संख्या में जो अभ्यर्थी हैं वो उत्तीर्ण भी हो सकें, क्योंकि इन्हीं अभ्यर्थियों के सहारे अब आगे की भर्तियाँ भी होनी हैं। तो यहाँ पर अगर गेस किया जाए तो ये जो कट ऑफ है वो मुझे लगता है कि 45 से लेकर 55 के बीच में कोई भी एक परसेंट लगाया जा सकता है। और निश्चित रूप से जो प्रश्नों का स्तर रहा उसमें एक सामान्य तैयारी करने वाला जो स्टूडेंट था उसके भी लगभग 60% जो अंक रहे थे वो सही रहेंगे। तो यहाँ पर जिन लोगों ने बिल्कुल भी तैयारी नहीं की थी सिर्फ उन्हीं लोगों का घाटा होगा, नहीं तो जिन लोगों ने पढ़ाई की हुई है तो नियर अबाउट ये रिजल्ट जो रहेगा वो अच्छा ही रहेगा, ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है। हालांकि इसी बीच परीक्षा में सेंध लगाने वाले भी सक्रिय रहे और पुलिस ने कई ऐसे लोगों को, कई ऐसे गिरोहों को गिरफ्तार भी किया है, पकड़ा भी है और उनके खिलाफ विधिक कार्रवाई भी की गई है। कई जगहों से ऐसी भी सूचना मिली कि दूसरे लोगों के नाम पर, यानी कि फर्जी जो कैंडिडेट थे वो लोग भी परीक्षा में बैठने का ऐसे लोगों ने प्रयास किया तो ऐसे लोगों को पकड़ा भी गया है। फिलहाल ये परीक्षा संपन्न हो गई है और इसकी जो क्वेश्चन पेपर है, हालांकि क्वेश्चन पेपर जो था वो जमा हो गया था, तो क्वेश्चन पेपर ये ऑफिशियल Website UPSSSC dot G O V dot in पर अपलोड कर दिया गया है। ऑफिशियल जो आंसर की है उसका इंतज़ार अभ्यर्थी कर रहे हैं। हालांकि कल जो परीक्षा हुई थी उसकी आंसर की आपके चैनल Study with Gyan Prakash पर भी अपलोड कर दी गई है और अगर आप आंसर को देखना चाहते हो तो वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना। तो आगे बढ़ते हैं और आपको याद दिला दें कि इलाहाबाद हाई कोर्ट की ओर से आर ओ, ए आर ओ और कंप्यूटर असिस्टेंट के लिए वैकेंसी आई हुई है। पदों की संख्या आप यहाँ पर देख सकते हैं और जो उम्र सीमा है इसमें 21 से 35 साल है और इसमें 16 सितंबर तक आवेदन करने की लास्ट डेट लगाई गई है।
तो यहाँ पर आप जाके आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर जो फीस है वो आठ सौ रुपये है, जो जनरल और ओबीसी कैटेगरी के हैं। बाकी के लिए जो फीस है वो छः सौ रुपये यहाँ पर बताई गई है। आवेदन करने से पहले आप ये विज्ञापन ज़रूर देख लेना। और आवेदन करने की जो वेबसाइट है वो कौन सी है, Allahabad high court dot in या फिर recruitment dot N T A dot N I C dot in पर जाकर भी आप आवेदन कर सकते हैं। और ये जो शॉर्ट नोटिफिकेशन है, ये नोटिफिकेशन आपको हमारे Telegram channel study with Gyan Prakash पर मिल जाएगा, तो वहाँ पर जाकर भी आप इसे देख सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर बात करें एसएससी सीजीएल के बारे में, तो कल पीईटी की परीक्षा और एसएससी सीजीएल की परीक्षा एक साथ हो रही थी। तो ऐसी कंडीशन में एसएससी में जो उपस्थिति रही है वो मात्र सैंतीस दशमलव सात चार प्रतिशत ही रही और लगभग साढ़े बयासी प्रतिशत अभ्यर्थियों ने प्रारंभिक परीक्षा दी है, यानी कि प्रारंभिक अर्हता परीक्षा पेट की परीक्षा दी है। और फिलहाल फ्रेंड्स जो खबर मिल रही है उसके मुताबिक ऑल ओवर देखा जाए तो लगभग अस्सी प्रतिशत से अधिक जो अभ्यर्थी थे वो पीटी की परीक्षा में उपस्थित रहे। और यहाँ पर देखो लिखा गया है कि गणित के प्रश्नों ने उलझाया, तो पीटी में अभ्यर्थियों को गणित के प्रश्नों ने उलझाया। सौ नंबर के प्रश्न पत्र में सर्वाधिक पच्चीस अंकों के सवाल गणित से थे और अभ्यर्थियों को ग्राफ वगैरह के प्रश्न हल करने में खासी परेशानी हुई, समय भी अधिक लगा। तो फिलहाल यहाँ पर जो प्रश्न थे वो बहुत टफ नहीं थे, सिर्फ थोड़ा सा आपको जो है ये आंक रहे थे कि आपकी जो आ, मतलब डिसीजन लेने की जो क्षमता है वो कितनी हो सकती है, तो ऐसे ही प्रश्न पूछे गए थे। और जो क्वेश्चन पेपर है इसको आप देख सकते हैं, तो आपको काफ़ी आइडिया लग जाएगा। बात करते हैं एपीएस भर्ती के बारे में, तो पिछले 20 सालों में दो भर्ती आई है एपीएस की और तीसरा विज्ञापन भी जारी करने की मांग अभ्यर्थियों के द्वारा की गई है। और सूचना ये भी मिल रही थी कि लगभग ढाई सौ पदों के सापेक्ष जो अध्याचन है वो आयोग को मिल चुका है, लेकिन अभी तक तीसरी भर्ती के बारे में कोई ऑफिशियल न्यूज़ नहीं है। और लोक सेवा आयोग ने बीते दो दशक में अपर निजी सचिव की दो भर्तियां निकाली, दोनों को लेकर विवाद हो गया। 2010 की भर्ती में सीबीआई ने 4 अगस्त को भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम साजिश के तहत ठगी और फर्जीवाड़ा की धाराओं में मुकदमा दर्ज किया, तो वहीं 2013 के दोनों चरणों की परीक्षा निरस्त कर दी गई है। और 29 अगस्त को नियमावली में संशोधन के बावजूद उसके विरुद्ध विज्ञापन निकालने से साफ है कि जानबूझकर ऐसा किया गया ताकि चहेतों को लाभ दिया जा सके। फिर फ्रेंड्स इसके लिए एक नया विज्ञापन जारी किया जाएगा, लेकिन इसमें आवेदन नहीं लिए जाएंगे, सिर्फ पुराने अभ्यर्थी ही इसमें शामिल रहेंगे। थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं तो आपको बता दें कि करंट अफेयर की पीडीएफ मंथली और आठ महीने की जो कंबाइंड पीडीएफ है, तो अगर ये आप आपने अभी तक परचेज नहीं की है तो आज भी आप इसे परचेज कर सकते हैं। और इस पर जो एक्स्ट्रा आपको डिस्काउंट मिल रहा है वो भी दिया जा रहा है। तो मंथली और आठ महीने की जो पीडीएफ है इसको परचेज करने के लिए वीडियो का डिस्क्रिप्शन आप चेक कर सकते हैं।
और देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जो खबरें हैं तो इसको आप पढ़ सकते हैं, अलग-अलग अखबारों में भी ऐसी खबरें आई हुई हैं। फर्जी उत्तर कुंजी बेचने वाले दो गिरफ्तार, प्रतापगढ़ में दूसरे की जगह पेपर देने आए तीन पकड़े गए। कौशाम्बी में साल्वर गैंग के चार लोग गिरफ्तार। और इसके अलावा खबर यह है कि प्रतापगढ़ में पकड़े गए तीन मुन्ना भाई। और पीटी परीक्षा में साल्वर गिरोह का भंडाफोड़ करते हुए एसटीएफ ने सरगना समेत चार आरोपियों को, को गिरफ्तार किया। और गिरोह के सदस्य दुर्गा देवी इंटर कॉलेज में फर्जी आधार कार्ड, प्रवेश पत्र और इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस के जरिए नकल करा रहे थे। पकड़े गए सभी सदस्य के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज करा दी गई है। उनके पास से बड़ी संख्या में ब्लूटूथ डिवाइस, पीटी पुस्तिका, ओएमआर सीट, बैंक चेक और चौबीस हज़ार नकद बरामद हुए हैं। तो ऐसी जो सूचनाएँ हैं ये अलग-अलग अखबारों में प्रकाशित हुई हैं और मतलब लोग बाज नहीं आते हैं। हर बार ऐसा होता है और हर बार बड़ी संख्या में ऐसे लोग पकड़े जाते हैं, उनके खिलाफ कार्रवाई भी होती है और कुछ लोग बच भी जाते होंगे। लेकिन फ़िलहाल ये ऐसे लोग जो होते हैं अपनी इन काली कारस्तानियों से बाज नहीं आते हैं। ऐसे लोगों को पकड़ना चाहिए और कड़ी से कड़ी सज़ा मिलनी चाहिए ताकि ये जो अभ्यर्थी मेहनत करते हैं उनका हक मारने वाले ऐसे लोगों को कम से कम ऐसा दंड मिले कि ये आगे के लोगों के लिए नज़ीर बन सके और ऐसा दुस्साहस करने की जो कोशिश है कोई और न कर सके। तो यहाँ पर देखिए, नैनी में नकली आंसर शीट बेचते दो गिरफ्तार। तो देखो यहाँ पर मतलब जो जो ही कर रहा है वो वही कर रहा था। फिलहाल इसमें से मैक्सिमम लोग जो हैं वो पकड़े गए हैं और इनके खिलाफ अब कार्रवाई भी सुनिश्चित है, अब इनके खिलाफ कार्रवाई भी की जाएगी। सामान्य ज्ञान के असामान्य सवालों में उलझे अभ्यर्थी। तो प्रयागराज में छिहत्तर केंद्रों में यह पीटी की परीक्षा हुई, इसमें जो उपस्थिति रही वो लगभग साढ़े बयासी परसेंट रही। और फिलहाल यहाँ पर लिखा गया है कि क्वालिफाई करना बड़ी चुनौती, लेकिन ऐसा होगा नहीं। मुझे लगता है कि आसानी से साठ परसेंट पैंसठ परसेंट प्रश्नों को आप हल कर पाए होंगे। और ऐसी कंडीशन में अगर पचास पचास या पचपन परसेंट कट ऑफ लगाई जाती है तब भी जो अभ्यर्थी हैं वो बड़ी संख्या में उत्तीर्ण रहेंगे और यही अभ्यर्थी आगे की परीक्षाओं में मुख्य परीक्षा में पार्टिसिपेट करेंगे। तो मुझे लगता है कि कट ऑफ बहुत ऊपर नहीं जाएगी, पचास पचपन परसेंट मैक्सिमम हो सकती है या इसके नीचे भी रह सकती है। तो अगर आपने लगभग पचपन साठ परसेंट जो उत्तर सही दिए हैं तो आप बिल्कुल निश्चित रहें आपको जो है मुख्य परीक्षा में बैठने का अवसर जरूर मिलेगा। तो उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की ओर से मंगलवार को आयोजित प्रारंभिक अर्हता परीक्षा में अस्सी दशमलव पाँच फीसदी अभ्यर्थियों ने अपनी उपस्थिति दर्ज कराई और इस परीक्षा को क्वालिफाई करने के बाद ही आयोग की परीक्षाओं में शामिल होने के लिए जो अभ्यर्थी होंगे वो अर्ह होंगे। उम्मीद की जा रही है कि जल्द ही जो है पच्चीस हज़ार पदों पर भर्ती का विज्ञापन जारी किया जाएगा। और देखो अब तो ये जो प्रक्रिया है इसका जो क्वेश्चन पेपर है वो आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर मिल जाएगा। अब इसकी जो है एक आंसर की आएगी, ऑब्जेक्शन लिए जाएंगे, फिर फाइनल आंसर की आएगी, रिजल्ट आएगा, देन आफ्टर जो है नई भर्ती का विज्ञापन जारी किया जाएगा। तो और ये सारी प्रक्रिया बहुत जल्दी की जाने के बारे में सूचना प्राप्त हो रही है, क्योंकि निश्चित रूप से इसे दिसंबर जनवरी तक जो भर्ती प्रक्रिया है उसे कंप्लीट भी किया जाएगा, ठीक है। तो देखिए आप लोगों के लिए एक स्वर्णिम अवसर है, अपनी जो मेहनत है उसको बरकरार रखिए, जितना भी आपने पढ़ा है, भले ही उसमें से प्रश्न आपको पीटी में नहीं मिले हैं, लेकिन आगे वाली परीक्षाओं में इसका फ़ायदा आपको जरूर रहेगा। और फ्रेंड देखिए डीएलएड बैक पेपर के बारे में आपको बता दें कि डीएलएड बैक पेपर की परीक्षा ये 12 से 20 सितंबर के बीच में कराई जाएगी। तो सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी संजय कुमार उपाध्याय ने सभी डायट प्राचार्यों को पत्र लिखकर ऑनलाइन आवेदन पत्र 25 अगस्त से 2 सितंबर तक भरवाने के निर्देश दिए हैं। बीटीसी 2013 सेवारत मृतक आश्रित और 2014, 2015 और डीएलएड 2017, 2018 प्रथम सेमेस्टर बैक पेपर की परीक्षाएं 12 से 14 सितंबर तक प्रस्तावित हैं। बीटीसी बैच 2013 सेवारत मृतक आश्रित और 2014-15 डीएलएड 2017 और 2018 द्वितीय सेमेस्टर बैक पेपर डीएलएड 2019 तृतीय सेमेस्टर द्वितीय सेमेस्टर में जो कुछ भी है तो ये परीक्षाएं जो हैं आयोजित की जाएंगी। तो ये जो नोटिस है इसको आप यहाँ पर देख सकते हैं और इसका स्क्रीनशॉट भी आप ले सकते हैं। और फिलहाल फ्रेंड्स थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, आपको बता दें यहाँ पर कि एपीएस भर्ती में 2013 की जो भर्ती है उसे भले रद्द कर दिया गया है और उसका नया विज्ञापन जारी किया जाएगा, लेकिन इसमें नए अभ्यर्थी आवेदन नहीं कर पाएंगे। जो पुराने अभ्यर्थी थे सिर्फ उन्हीं के आधार पर ये जो विज्ञापन है जारी होगा और सिर्फ उन्हीं को अवसर मिलेगा जो लोग पहले आवेदन कर चुके हैं। और छः महीने में जो है ये पूरी भर्ती कंप्लीट किए जाने के बारे में बात कही गई है। हालांकि निश्चित रूप से छः महीने में ऐसे अभ्यर्थी जो पिछले आठ साल से जॉब कर रहे हैं या फिर किसी अन्य कार्य में हैं तो उनके लिए तैयारी करना एक मुश्किल कार्य होगा। लेकिन फिलहाल खबर है कि एपीएस की परीक्षा निरस्त करने के बाद यूपीपीएससी इस भर्ती का नया विज्ञापन जारी करेगा और विज्ञापन जारी करने के बाद आवेदन नहीं लिए जाएंगे। इस भर्ती में वही अभ्यर्थी शामिल होंगे जिन्होंने वर्ष 2013 के विज्ञापन के तहत आवेदन किए थे। और इस बार परीक्षा के दौरान साठ हैंड में एक फीसदी गलती भी अनुमन्य नहीं होगी, ऐसी खबर यहाँ पर निकल के आ रही है। और फिलहाल फ्रेंड्स आज के वीडियो में बस इतना ही। और देखिए आप लोग अपना हौसला बनाए रखिए, निश्चित रूप से अगर आप मेहनत करेंगे तो आप सफल ज़रूर रहेंगे। और इसी के साथ जो अगली परीक्षाएं हैं उसका कार्यक्रम बनाइए और अपना जो डिसिप्लिन है वो आप बनाए रखिए। जो पढ़ाई लिखाई आप कर रहे थे उसको आप लोग करते रहिए। करंट अफेयर लगभग दो तीन दिनों से डिस्कस नहीं किया जा रहा था क्योंकि आपकी पीटी की परीक्षा थी। तो अब आज, कल और परसों तक मतलब तीन दिनों में जो नए करंट अफेयर हैं उसके साथ साथ जो पिछले दिनों का जो छूटा करंट अफेयर है उसको भी कवर करवा दिया जाएगा। तो आप लोग बने रहिए हमारे साथ, हम शीघ्र मिलेंगे आपसे एक नए वीडियो में। Thank you so much for watching the video. और हाँ दोस्तों, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करें। बहुत बहुत धन्यवाद।